Hello students, hi, welcome back to my channel LEARNING WITH DIVYA। आज हम स्टूडेंट बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की और उनसे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर्स होंगे यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे। इससे पहले भी मैंने तीन चार क्लासेस अपलोड कर चुकी हूँ मैं TGT की HOME SCIENCE की, तो जिन भी स्टूडेंट्स को देखनी है वो प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं और प्रीवियस वीडियोस भी आपको मिल जाएंगे जिसमें मैंने काफ़ी सारे लेक्चर्स भी कराए हुए हैं। PGT के स्टूडेंट्स के लिए पूरी की पूरी प्लेलिस्ट तैयार है, पूरी ह्यूमन एनाटॉमी मैंने पढ़ाई हुई है, वो वहाँ से हेल्प ले सकते हैं और अगर उन्हें कुछ और पढ़ना है तो वो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, आज क्वेश्चन आंसर्स भी हैं, साथ में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी हैं जो आपको आपके एग्जाम्स में हेल्प करेंगे। एग्जाम की बात रही, एग्जाम कब होगा कुछ बच्चों ने पूछा है, तो आप मान के चलिए आपका जुलाई तक एग्जाम हो जाएगा और एग्जाम कभी भी हो आपको आपकी तैयारी पूरी रखनी है, ठीक है। तो चलिए लेट्स स्टार्ट द टॉपिक। पहला पॉइंट देख लेते हैं हम क्या कह रहा है। पहला पॉइंट कह रहा है स्टूडेंट आपके कि फूलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है। अब ये स्टडीज से रिलेटेड भी क्वेश्चन कभी-कभी आपके एग्जाम में आ सकता है, पूछ लिया जा सकता है, तो उसको भी आपको पढ़ के जाना है। फूलों के अध्ययन को आपके एंथोलॉजी कहते हैं, ठीक है। कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं, तो एंटोमोलॉजी कहते हैं कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को। वर्मी कंपोस्ट को वर्मी कल्चर कहते हैं या केचुआ पालन भी कहते हैं। और आपको पता है केचुआ जो है वो किसानों का मित्र कहा जाता है। कि केचुआ जो है, अर्थवॉर्म जो है, उसके मल से तैयार खाद ही वर्मी कंपोस्ट कहलाती है। तो यहाँ पर आपके देखिए दो तीन क्वेश्चन ऑलरेडी क्लियर हो रहे हैं। क्या कि वर्मी कंपोस्ट को वर्मी कल्चर भी कहते हैं, किससे ये खाद तैयार होती है, तो ये केंचुए से तैयार होती है, ठीक है। ये वर्मी कंपोस्ट है क्या, तो ये खाद है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट पॉइंट देखिए आपके क्या है, जेनेटिक्स। जेनेटिक्स क्या है, जेनेटिक्स से रिलेटेड वीडियोस मैंने काफ़ी सारे अपलोड किए हुए हैं। जेनेटिक्स में मैंने आपको पढ़ाया हुआ है आनुवंशिकता के जनक, आनुवंशिकता की बहुत सारी चीज़ें पढ़ाई हुई हैं, उसको आप देख सकते हैं। जेनेटिक्स जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत जीवधारियों में जीन, आनुवंशिकता और विचरण का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। जीन हो गया आपका, डीएनए हो गया आपका, जो क्रोमोसोम होते हैं वो सब आप जो पढ़ते हैं वो जेनेटिक्स के अंदर पढ़ते हैं। अब देखिए नेक्स्ट जो पॉइंट है नंबर फाइव, उसमें क्वेश्चन है कि पौधे के कौन से भाग से आपकी हल्दी प्राप्त होती है, जड़ से, फल से, फूल से या तने से। तो आपको यहाँ पर आंसर भी दिख रहा है, पौधे के आपके तने से, ठीक है। जो तना होता है उससे आपकी हल्दी प्राप्त होती है। आलू भी आपके तने से प्राप्त होता है, ये आपको पता है ना, आलू भी तना है, जड़ नहीं है, तना है। और वो कैसा तना है, आपके प्रकंद होता है। अब ये एक बहुत डिटेल्ड में है, आपसे ये भी पूछ जा सकता है कि आलू कैसा तना है, तो प्रकंद है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, नेक्स्ट भी आपके क्वेश्चन है, फूलों का वह प्रकार, वह टाइप जिसमें लीची को रखा जा सकता है। जो लीची आपके एक फ्रूट है उसको रखा जा सकता है किसमें, ड्रूप में, नट में, एक बीजी बेरी में या हेस्पर्डियम में? किसमें रखा जाता है हेस्पर्डियम में? तो ड्रूप में रखा जाता है, ठीक है। इसको मैंने एक्सप्लेन भी किया हुआ है। लीची एक आपके उष्ण कटिबंधीय फल है, ये सोपबेरी परिवार का सदस्य है, ये एक प्रकार का ड्रूप है। व्हाट इज ड्रूप? यहाँ पर मैंने ये भी आ, लिखा है इसकी डेफिनेशन भी कि ड्रूप ऐसे फल को कहते हैं जिसके भारी छिलके और गूदे के अंदर एक सख्त गुठली होती है। तो ऐसा ही तो होता है आपका लीची, जिसका छिलका गूदे के अंदर आपकी क्या होती है, एक गुठली होती है। क्लियर है? नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जा रहा है कि सेब के फल में लाली का कारण क्या है? सेब जो है आपके रेड क्यों होता है, ये रेड कलर उसमें क्यों पाया जाता है? तो एंथोसाइनिन की वजह से उसमें रेड कलर पाया जाता है। यहाँ पर आपके ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल ठीक हो जाएगा। सेब के फल में लाली का कारण आपके एंथोसाइनिन है। जो लाल नारंगी रंग के वर्णक होते हैं उसमें कैरोटीन पाया जाता है, ठीक है। जिनमें लाल कलर है, नारंगी कलर है, उनमें कैरोटीन पाया जाता है, जैसे गाजर हो गई। टमाटर में आपके लाइकोपिन पाया जाता है। अब ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में आते हैं। चुकंदर में आपके बीटानिन वर्णक पाया जाता है, पिगमेंट पाया जाता है, जिसकी वजह से उसका colour dark maroon red colour का होता है, ठीक है। पपीते में पीला रंग क्यों होता है? तो पपीते में जो पीला रंग है वो आपके, कुछ बच्चे कहते हैं कैरोटीन की वजह से होता है। जी नहीं, कैरोटीन की वजह से नहीं होता है, कैरिगाजेंथीन की वजह से होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है आपके सी वो बिल्कुल ठीक है, कैरिगाजेंथीन की वजह से आपके पपीते में पीला रंग होता है। और इन सब क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़िएगा, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। पपीते में उपस्थित जो कैरिगाजेंथीन होता है वो पिगमेंट, उसकी वजह से इसका रंग येलो कलर का होता है, ठीक है, पीले रंग का होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। एक स्वस्थ मनुष्य, मतलब एक हेल्दी मनुष्य है, वो एक दिन में 1.5 लीटर मात्रा में यूरिन करता है, मतलब यूरिन को अपनी बॉडी से सिक्रीट करता है, ठीक है। यूरिन एक हल्का एसिडिक मीडियम होता है, यूरिन का हल्का एसिडिक मतलब अम्लीय मीडियम होता है, जिसका पीएच क्या होता है, पीएच आपके 6.0 होता है। ये पीएच लेवल मैंने पढ़ाया हुआ है आपके चैनल पर। और एसिड्स क्या होते हैं, एल्कलीन्स क्या होते हैं, पीएच मान क्या होता है, ये सब मैंने पढ़ाया हुआ है। यूरिन येलो कलर का होता है, ठीक है, आपने देखा है यूरिन येलो कलर का होता है। इसका जो कलर होता है येलो, वो किस वजह से होता है, वो उसमें उपस्थित पिगमेंट यूरोक्रोम की वजह से होता है। जिन स्टूडेंट्स ने पढ़ा है उनका यहाँ पर रिवीजन भी हो रहा होगा, उनको ये वीडियो बहुत हेल्प करेगा, और जिन्होंने नहीं पढ़ा है, फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं, उनको भी बहुत हेल्प करेगा। क्वेश्चंस तो हम कर ही रहे हैं, लेकिन थोड़ी थोड़ी हमें बीच में डिटेल्ड स्टडी भी करके चलना है, डीप में पढ़ के भी चलना है, पॉइंट्स को भी ध्यान रखना है। स्पाइनल कॉर्ड है आपके, उसमें कितनी जोड़ियां तंत्रिका निकलती हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थर्टीन है, थर्टी वन है, थर्टी थ्री है, ट्वेल्व है, तो आपके थर्टी वन आ गई। स्पाइनल कॉर्ड में आपके इकतीस जोड़े पेयर तंत्रिकाएं निकलती हैं, जिन्हें स्पाइनल कॉर्ड की नर्व्स भी कहते हैं। ये नर्व्स हाथ पैर की पेशियां, त्वचा, ग्रंथियों, श्रवण ज्ञानेंद्रियों आदि को स्पाइनल कॉर्ड से कनेक्ट करती हैं, जोड़ती हैं।
नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स क्या पॉइंट है, ऑपरेशन में एंथ्रोप्लास्टी टर्म का अर्थ क्या होता है, ठीक है, arthroplasty, not anthroplasty, arthroplasty term का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कूल्हे के जोड़ का प्रतिस्थापन होना, ठीक है, कूल्हे के जोड़ का प्रतिस्थापन होना। ऑपरेशन अगर हो रहा है और डॉक्टर लिख रहे हैं आर्थ्रोप्लास्टी, तो वो क्या है? कूल्हे के जोड़ का प्रतिस्थापन। नेक्स्ट है, मादा जनन पथ में पहुँचने के बाद शुक्राणु की निषेचन क्षमता, मतलब जो फर्टिलाइजेशन की जो क्षमता होती है, कैपेसिटी होती है, वो नॉर्मली 48 टू 72 आवर्स तक, मतलब एक से दो दिन के लिए सेफ रहती है। क्लियर हो गया आपके? ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। नेक्स्ट देखिए, मानव भ्रूण, जो आपके भ्रूण है, जो आपके जाइगोट होता है, उसका जो हृदय होता है वो अपने डेवलपमेंट के चतुर्थ सप्ताह में स्पंदन करने लगता है। मतलब फोर्थ जो आपके वीक होता है उसमें ही उसमें पल्सेशन आ जाती है, जो आपके जाइगोट होता है। चौथे हफ्ते में ही कंसीव के जब कॉन्सेप्शन हो जाता है बॉडी के अंदर, फीमेल बॉडी में, तो उसके फोर्थ वीक में ही पल्सेशन करने लगता है वो। किसी एक सामान्य व्यक्ति के रक्त का पीएच लेवल क्या होता है? तो 7.35 टू 7.45, इट मीन्स 7.4, ये ब्लड का पीएच लेवल होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। ब्लड का नॉर्मल पीएच लेवल 7.35 से 7.45 के मध्य में होता है, इट मीन 7.4 होता है। एसिडोसिस एंड एल्कलोसिस पेशेंट का इससे सीमा से बाहर होता है। जब जो जो कोई एसिडिटी की बीमारी है कोई, या किसी को एल्कलोसिस के पेशेंट है वो, तो इनका उससे अलग हो सकता है, बट नॉर्मल अगर आपसे पूछा जाए तो 7.4 होता है, या बोलेंगे 7.35 टू 7.45, जो भी ऑप्शन आपको लगे दोनों में वो बिल्कुल ठीक होंगे। डब्ल्यूबीसी कहाँ बनती है और आरबीसी का विनाश कहाँ होता है, मतलब आरबीसी खत्म कहाँ होती है। आरबीसी का आपको डे पता है 120 डेज होता है, तो आरबीसी का विनाश आपके प्लीहा स्प्लिन में होता है और डब्ल्यूसी वहाँ पर आपके बनती हैं, ठीक है। व्हाइट ब्लड कार्पल्स जो होती हैं वो आपकी वहाँ पर बनती हैं। नेक्स्ट देखिए एक्सप्लेनेशन यहाँ पे लिखा है, शरीर में आरबीसी का जीवन काल लगभग आपके 120 डेज का होता है। इसके बाद प्लीहा में ये खत्म हो जाती है। डब्ल्यूबीसी जो होती है लिम्फोसाइट्स और न्यूट्रोफिल्स, ये दो मुख्य प्रकार हैं जिसमें लिम्फोसाइट्स का निर्माण प्लीहा में होता है, आपके स्प्लिन में होता है, लसिका ग्रंथि थाइमस ग्लैंड में होता है, न्यूट्रोफिल का निर्माण आपके बोन मैरो में होता है। क्लियर हो गया? जो न्यूट्रोफिल्स होती हैं वो कहाँ बनती हैं? वो बोन मैरो में बनती हैं। और आपकी जो लिम्फोसाइट्स होती हैं वो कहाँ बनती हैं? प्लीहा में, लसिका ग्लैंड में आपके, और थाइमस ग्लैंड में। ये सब ग्लैंड्स वगैरह भी मैंने पढ़ाए हुए हैं, जिन्होंने नहीं देखे हैं वो देख लें। Blood glucose level, blood glucose level की बात आ रही है यहाँ पर, कैसे व्यक्त किया जाता है, मतलब किसमें उसको आप डिस्क्राइब करेंगे, क्या उसकी यूनिट्स हैं। एच जी के एम एम में, मतलब मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर में, भाग प्रति मिलियन में, ग्राम प्रति लीटर में, तो मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर में। अब एच जी के एम एम में ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि इसमें क्या व्यक्त किया जाता है, ठीक है, इसमें क्या व्यक्त किया जाता है ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। और जो कमेंट करके बताएगा सबसे पहले उसका मैं नाम अपने चैनल पे नेक्स्ट वीडियो में उसका आंसर शो करूंगी, ठीक है। तो जो भी बताएगा उसका सबसे पहले उसका आपको मिलेगा। एच जी के एम एम में क्या है, ये इसका मतलब ही क्या है, मैं क्या बोल रही हूँ, उसको क्या बोलते हैं, उसमें क्या व्यक्त क्या किया जाता है एच जी के एम एम में, ये आपको बताना है। नेक्स्ट है ब्लड ग्लूकोज लेवल आपके मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर में व्यक्त किया जाता है। एंजाइम क्या होते हैं? एंजाइम शर्करा होते हैं, विटामिन्स होते हैं, वसा होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं। तो एंजाइम आपके प्रोटीन्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, एंजाइम मेनली प्रोटीन होते हैं जिनका निर्माण आपके नाइट्रोजनस पदार्थ या अमीनो एसिड्स के संश्लेषण के द्वारा होता है। ल्यूकेमिया है जिसे ब्लड कैंसर कहते हैं, इसको कंट्रोल करने के लिए कोबाल्ट सिक्सटी का उपयोग किया जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज। नेक्स्ट, शरीर में यूरिक एसिड के बढ़ने से आपके गठिया रोग होता है। एप्पल सेब में आपके फेनालिक एसिड पाया जाता है। यहाँ पर स्टूडेंट की थोड़ी सी गड़बड़ है, यहाँ पे फेनालिक एसिड नहीं है बल्कि मैलिक एसिड है। यहाँ पे फेनालिक एसिड नहीं होगा बल्कि मैलिक एसिड हो जाएगा। इसको आप क्लियर कर लीजिएगा, इसको आप ठीक कर लीजिएगा। ये यहाँ पे मैंने थोड़ा सा अपडेट किया है, ये फेनालिक ना होकर के मैलिक एसिड होगा। यहाँ पर एप्पल सेब में आपके मैलिक एसिड पाया जाता है। तो ट्वेंटी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हो चुके हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं ट्वेंटी वन, अल्जाइमर रोग प्रोटीन की कमी से होता है, ठीक है। अब आपके लिए फिर एक क्वेश्चन आ गया है जो आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि विश्व अल्जाइमर रोग दिवस कब मनाते हैं, विश्व तपेदिक दिवस कब मनाया जाता है, वर्ल्ड कुष्ठ निवारण दिवस कब मनाया जाता है, मतलब विश्व कुष्ठ निवारण दिवस कब मनाते हैं, वर्ल्ड लेप्रोसी डे कब मनाते हैं, विश्व एड्स दिवस कब मनाते हैं। क्लियर है? तो इन चारों का आंसर आपको कर देना है, मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना है। ट्वेंटी टू नंबर का जो पॉइंट है ये आपको बताना है। मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? मायोग्लोबिन में आपके आयरन लोहा धातु होती है। क्लियर है? मायोग्लोबिन लगभग सभी स्तनधारियों में सामान्यतः कशेरुकी प्राणी, कशेरुकी कौन होते हैं? जिनमें आपके स्पाइनल कॉर्ड पाई जाती है, में पाया जाने वाला एक प्रोटीन है, लौह इसका आवश्यक घटक है। अब बात आती है आपके जॉन डीवी की। जॉन डीवी जिन्हें आप प्रोग्रेसिव एजुकेशन के लिए जानते हैं, जिन्होंने PSYCHOLOGY के फील्ड में बहुत इंपॉर्टेंट काम किया है, प्रोग्रेसिव एजुकेशन के बारे में बात करते हैं, जो लर्निंग बाय डूइंग को सपोर्ट करते हैं। वो क्या कहते हैं, उन्होंने कई सारे तथ्यों पर प्रकाश डाला है, जिसमें नंबर वन क्या है कि बच्चे को एक्टिव लर्नर बोलते हैं। वो कहते हैं कि बच्चा नॉलेज, ऐसा नहीं है कि शिक्षार्थी चुपचाप बैठकर बच्चा मतलब शिक्षक की बातों को सुनता रहे, वो निष्क्रिय नहीं है, वो एक्टिव लर्नर है, लर्निंग बाय डूइंग कर सकता है, खुद से काम कर सकता है। दूसरा, शिक्षा में बच्चों को संपूर्णता पर बल दिया जाना चाहिए, बच्चे द्वारा वातावरण में किए जाने वाले समायोजन पर पर्याप्त धन ध्यान देना चाहिए, ठीक है। मतलब बच्चों पर बच्चों के जो बच्चे हैं उन पर ध्यान देना चाहिए, बच्चे जो कर रहे हैं उस पर ध्यान देना चाहिए, उनको उनके वातावरण से कनेक्ट करना चाहिए, उनके एनवायरनमेंट से कनेक्ट रखना चाहिए ताकि वो इजीली एडजस्ट कर सकें। स्कूल का ऐसा माहौल बनाइए कि वो अपने घर के वातावरण को स्कूल के वातावरण से कनेक्ट कर सकें, ठीक है। तीसरा, एक उत्तम और समर्थ शिक्षा सभी तरीके के बच्चों को दी जानी चाहिए, ना कि केवल उन्हें जो बच्चे धनी परिवार से आते हैं। ये तो आप जानते हैं, इंक्लूसिव एजुकेशन आप पढ़ते हैं कि एजुकेशन फॉर ऑल है, ना कि उनके लिए जो केवल अमीर है और ना उनके लिए जो केवल गरीब है, बल्कि सबके लिए समान शिक्षा होनी चाहिए। इस पर उन्हें बहुत सपोर्ट, बहुत ध्यान, बहुत बल दिया है जॉन डीवी ने। तो ये रहे आज के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स स्टूडेंट्स। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आंसर जो मैंने आपको देने के लिए कहा है वो भी आपको देना है। और thank you so much. Next video में मिलेंगे हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक आप लोगों को लाइक कर देना है, शेयर कर देना है और कमेंट कर देना है स्टूडेंट, ठीक है। और चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। इन पॉइंट्स को ध्यान रखिएगा। Thank you so much.